कभी कभार केला रखे रखे पक जाते हैं, इनका छिलका बिल्कुल काला पड़ जाता है, जिसकी वजह से बच्चे हों या फैमिली वाले इसको खाने से मना कर देते हैं। जबकि ये जो केला होते हैं सिर्फ बाहर से काले पड़ते हैं रखे रखे, अंदर से ये सड़े हुए नहीं होते हैं, सिर्फ ज़्यादा पक जाते हैं, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम होती है। तो फ़िलहाल मेरे पास दो पके हुए केले हैं, इनको मैंने स्पेशली पकाया है। तीन दिन मैंने इनको रखे रहने दिया ताकि ये पक जाएं और मैं आपके साथ वीडियो शेयर कर सकूं। आपके यहाँ हो सकता है रखे रखे काले पड़ जाते हों, मोस्टली ऐसा हो जाता है। तो हम क्या करेंगे, इन केलों को छीलेंगे और इनका जो ऊपर का हिस्सा है वो कुछ ज़्यादा ही पक गया है, थोड़ा सा ख़राब सा लग रहा है, उसको हम अलग कर देते हैं। इसी तरह से हमने दोनों केले छील लिए हैं। अब हम एक फोक लेंगे और फोक की हेल्प से इनको हम अच्छे से मैश कर लेंगे। आप ये काम मिक्सर में भी कर सकते हैं, बट फोक से बहुत ही ईजिली ये हो जाएगा, तो कोई ज़्यादा मेहनत भी नहीं है। तो हमने इसको अच्छे से मैश कर लेना है। तो इस तरह से आप अच्छे से इसको मिक्स करते हुए मैश करें तो लगभग एक मिनट लगेगा और केला बहुत ही मैशी होता है, सॉफ्ट होता है, जिसकी वजह से बहुत जल्दी से मैश हो जाता है। तो आप देख सकते हैं हमने इसको बहुत अच्छे से मैश कर लिया है। अब इसको हम साइड में रख देते हैं जब तक हम अपनी अगली प्रिपरेशन करते हैं। अब यहाँ हमने लिया है मिक्सिंग बोल। मिक्सिंग बोल में हम डालेंगे एक कप सूजी। आप यहाँ पर सूजी की जगह मैदा का इस्तेमाल भी कर सकते हैं या गेहूं के आटा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसमें जाएगा दो छोटी चम्मच फ्रेश दही, साथ में हम डालेंगे दो छोटी चम्मच ही यहाँ पर रिफाइंड ऑयल। तो आप कोई भी अनफ्लेवर्ड ऑयल या फिर देसी घी या बटर का यूज़ भी कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार चीनी। तो चीनी थोड़ा कम डालिएगा क्योंकि जो केला होते हैं वो भी मीठे होते हैं। अब इसमें फ्लेवर के लिए मैं यहाँ पर डाल रही हूँ इलायची पाउडर। आप यहाँ पर कोई भी फ्लेवर ऐड कर सकते हैं, जैसे वनीला फ्लेवर हुआ या पाइनएप्पल या कोई भी एसेंस यूज़ कर सकते हैं, बट इलायची पाउडर हर किसी के घर पर ईजिली मिल जाता है। खड़ी इलायची को भी कूट करके आप डाल सकते हैं। तो हमने इनको मिक्स कर दिया है। अब हम बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसका हम एकदम गाढ़ा सा पेस्ट बना करके तैयार कर लेंगे। तो लीजिए, हमने इसका गाढ़ा सा पेस्ट बना लिया है। अब हम डाल देंगे इसमें अपने मैश किए हुए केला और इन केला को भी हम अच्छे से इस मिश्रण में मिक्स करेंगे। तो चलिए अब मैं आपका सस्पेंस दूर कर देती हूँ। हम बनाने वाले हैं कप केक्स जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। तो हमने इसको मिक्स कर दिया है। अब मैंने यहाँ पर ली है टूटी फ्रूटी। तो ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल सकते हैं, अदरवाइज़ स्किप कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं। तो टूटी फ्रूटी मोस्टली बच्चों को बहुत पसंद होते हैं और cup cake तो बच्चों को बहुत पसंद होते हैं, तो उन्हीं के हिसाब से मैं बना रही हूँ आज। तो इसमें हम टूटी फ्रूटी को अच्छे से मिक्स कर देते हैं और अब हम इसको ढक करके 15 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे, क्योंकि हम ये सूजी से बनाने वाले हैं। सूजी को फूलने में थोड़ा सा समय लग जाता है, तो 10 से 15 मिनट के लिए रख दीजिए ताकि सूजी का जो दाना है वो ख़त्म हो जाएगा और सूजी अच्छे से फूल जाएगी।
पंद्रह मिनट हो चुके हैं। अब मैंने यहाँ पर एक मोटे तल की कढ़ाई ली है। आप कोई भी कढ़ाई ले सकते हैं, लोहे की भी ले सकते हैं, लेकिन मोटे तल का बर्तन लीजिएगा, भगोना भी ले सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर थोड़ा सा नमक डाला है, तो इस नमक को मैं पहले भी इस्तेमाल कर चुकी हूँ, फिर से रीयूज़ कर रही हूँ। और नमक को हम अच्छे से फैला देते हैं और इसको ढक करके पाँच मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पर प्रीहीट होने के लिए रख देते हैं। ये काम आपको बहुत ज़रूरी है करना, तो इसे आप ज़रूर कर लें। cake बनाने से पहले इतना काम कर लीजिएगा। अब मैंने यहाँ पर लिए हैं कुछ मफिन्स मोल्ड्स, तो ये बहुत ही ईजिली मार्केट में मिल जाते हैं। ये सिलिकॉन के बने होते हैं, तो आप ख़रीदना चाहते हैं तो मैं इसका लिंक दे दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप इनको ख़रीद सकते हैं। तो इसी इसे मैंने आपको सोप बनाना भी बताया था, तो ये काफ़ी यूजेस के होते हैं और बहुत ही सस्ते भी आते हैं। अगर आपके पास ये मोल्ड नहीं है तो आप इस तरह की छोटी सी स्टील की कटोरी ले लीजिए। तो ये तो मैंने मसालदानी की कटोरी ले ली। आपके पास नॉर्मल ये जो कटोरियाँ होती हैं सभी के घर पर मिल जाती हैं, बस शेप अलग अलग होता है, वो भी ले सकते हैं। तो मैंने छोटी इसलिए ली है क्योंकि बड़ी वाली बन नहीं रही थी, इसलिए छोटी ले ली है। अब आप थोड़ा सा घी ले लेंगे या ऑयल भी ले सकते हैं आप, और इसको हम अच्छे से ग्रीस कर देंगे। सभी आपको मोल्ड्स को ग्रीस कर लेना है, चाहे स्टील के लिए चाहे सिलिकॉन के लिए। वैसे सिलिकॉन में दिक्कत नहीं होती है, बट फिर भी मैं ग्रीस कर लूँगी ताकि कोई भी रिस्क ना रहे कि हमारे जो cup cake हैं चिपक जाएँ। तो सभी को आप अच्छे से घी से या ऑयल से ग्रीस कर लीजिएगा। तो लीजिए, हमने सभी मोल्ड्स को ग्रीसिंग कर लिया है और अब जो हमारा मिश्रण था लगभग पंद्रह मिनट हो चुके हैं और पहले से काफ़ी थिक हो गया है। जितना हमें चाहिए था प्रॉपरली ये उतने ही में आ चुका है बैटर। ये देखिए, बस अब हमें बिल्कुल भी इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। कुछ इस तरह से इसकी कंसिस्टेंसी आपको रखनी है। अब हम यहाँ पर डालेंगे आधा चम्मच बेकिंग सोडा, जिसे आप खाने वाला सोडा या मीठा सोडा भी बोलते हैं। और अगर ये नहीं है तो आप यहाँ पर एक चम्मच इनो फ्रूट सॉल्ट का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब जैसे ही आप सोडा डालें तुरंत ही आप इसको बिल्कुल लाइट हैंड से मिक्स करिएगा। बहुत फास्ट आपको मिक्स नहीं करना है, बिल्कुल जेंटली मिक्स करना है। और आप देख सकते हैं धीरे धीरे इसका टेक्सचर थोड़ा सा चेंज हो गया है, ये हल्का सा फ्लफी हो गया है, वो सोडा के रिएक्शन की वजह से ऐसा हुआ है। अब फटाफट से हम अपने मोल्ड्स रखेंगे और इस बैटर को हम डालेंगे इन मोल्ड्स में। तो आपको बिल्कुल ऊपर तक नहीं भरना है, थोड़ा सा इसमें स्पेस रखना है ताकि जब ये फूलेंगे तो बहुत ऊपर बाहर ना निकले, इसलिए थोड़ा सा हिसाब से ही भरें। तो चलिए हम सभी मोल्ड्स में इस बैटर को भर देते हैं। आप चाहें तो यहाँ पर इसको cake का रूप भी दे सकते हैं। सीधे आप cake का टिन ले लीजिए तो सीधे एक बड़ा सा cake बन करके आपका तैयार हो जाएगा। आप चाहे तो cup cake भी बना सकते हैं, जैसी आपकी इच्छा हो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो लीजिए, हमने मोल्ड्स में बैटर को अच्छे से फिल कर लिया है और बिल्कुल ध्यान रखिएगा बहुत ऊपर तक फिल मत। अब हमने यहाँ पर ली है फिर से थोड़ी सी टूटी फ्रूटी और ऊपर से हम इसको अच्छे से गार्निश कर देते हैं। इससे देखने में हमारे कपकेक्स बहुत ही खूबसूरत लगेंगे, बहुत ही टेम्पटिंग लगेंगे। तो आप चाहे तो ऊपर ड्राई फ्रूट से इनको बढ़िया गार्निश कर सकते हैं, जैसी आपकी इच्छा हो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं।
तो लीजिए, हमने सभी कप केक्स में ऊपर थोड़ी थोड़ी सी टूटी फ्रूटी डाल दी है और तैयार है हमारे बनाना cup cake बनने के लिए। तो यहाँ पर हमारी जो कढ़ाई है वो प्री हीट हो चुकी है। अब हम इसमें रख देंगे अपने ये प्लेट। तो पूरी प्लेट सहित आपको रख देना है। आप चाहे तो नीचे छोटा सा स्टैंड भी रख सकते हैं, बट इसमें ज़रूरत नहीं है स्टैंड की, क्योंकि कढ़ाई जो है कुछ इस शेप की है कि ये ईजिली हो जाएगा, नमक में टच नहीं हो रही है ये प्लेट। तो बस इसीलिए स्टैंड रखा जाता है कि डायरेक्टली प्लेट जो है नमक में टच ना हो, ठीक है, वरना ये ओवर हीट हो जाएगी और जल भी सकते हैं। तो अब हम इसको ढक करके बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पर 25 से 30 मिनट के लिए इनको रख देंगे। 25 से 30 मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं हमारे cup cake कितने बढ़िया फूल गए हैं, बहुत अच्छे से पक करके तैयार हो गए हैं। ये देखिए कितना बढ़िया इनका कलर आया है। इनको चेक करने के लिए एक टूथपिक लीजिएगा, एक नाइफ़ लीजिएगा, कुछ भी हो आपके पास, इस तरह से अंदर डाल करके देखिएगा। अगर बिल्कुल भी बैटर नहीं चिपक रहा है, एकदम ड्राई टूथपिक निकल रही है, तो समझ लीजिए कि ये cup cake बहुत अच्छे से पक चुके हैं। तो चलिए अब हम इसको अलग निकाल लेते हैं और ठंडा होने देते हैं। अब आप में से बहुत से लोग कहते हैं cake बनाने से बर्तन जल जाता है, तो आप देखिए कहीं जली है कढ़ाई? बिल्कुल नहीं जली, केवल नमक जो है हल्का सा ब्राउन हो गया है। तो कोई भी बर्तन लें, मोटे तल का लें, बिल्कुल भी नहीं जलेगा। तो लीजिए हमारे जो cup cake हैं हल्के से ठंडे हो गए हैं, बहुत ज़्यादा तो नहीं हुई है, फ़िलहाल मैं इतने में ही आपको निकाल करके दिखा रही हूँ। आप इनको ठंडे हो जाने दीजिएगा तब निकालिएगा। तो ये देखिए कितने परफेक्ट हमारे बनाना cup cake बन करके तैयार हो गए हैं, बहुत ही सॉफ्ट है ये। तो इनको हम अलग निकाल लेते हैं, बहुत ही ईजिली निकल जाते हैं। आप देख सकते हैं सिलिकॉन मोल्ड में कितने प्यारे cup cake बनते हैं, इनकी डिज़ाइन देखिए कितनी क्यूट लग रही है। तो इस तरह से आप भी cup cake बना सकते हैं पके हुए केलों से। आपको बिलीव नहीं होगा कि इतने बढ़िया, इतने टेस्टी cup cake पके केले से बन सकते हैं। तो इस तरह से आप ज़रूर ट्राई करिएगा। तो अब आखिरी में मैं स्टील की कटोरी वाला cup cake भी आपको निकाल करके दिखा देती हूँ। तो ये देखिए कितना बढ़िया ये भी निकल चुका है। तो तैयार है हमारे बनाना कप केक्स, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही टेम्पटिंग देखने में, बच्चों को देंगी तो उन्हें बहुत पसंद आए। तो चलिए एक cup cake मैं आपको तोड़ करके दिखा देती हूँ। ये देखिए अंदर से कितना सुपर सॉफ्ट, कितना टेस्टी, बहुत ही अच्छा बना है। तो इस तरह से आप भी ट्राई करें। I hope आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो फिर मिलते हैं फ्रेंड्स अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।